हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का online Adda For Study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं कई बड़ी और लेटेस्ट अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है टीजीटी पीजीटी परीक्षा को लेकर बड़े बदलाव के बारे में। टीजीटी पीजीटी परीक्षा के संबंध में अगर बात की जाए UP TGT PGT exam date के साथ साथ हम बात करेंगे केंद्रों की सूची के ऑनलाइन के बारे में। 75 जिलों में नहीं केवल 41 जिलों में परीक्षा को लेकर। जी हाँ दोस्तों, एक बड़ी और लेटेस्ट जानकारी आप सभी के सामने निकल कर आ रही है। डिटेल में हम बात करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें और वीडियो को लाइक कर दें, जिससे कि आपको रियल ऑथेंटिक जानकारी online Adda for study YouTube channel के माध्यम से मिलती रहे। सीधे शुरुआत करते हैं मुद्दे की। उत्तर प्रदेश में टीजीटी पीजीटी परीक्षा हो या उत्तर प्रदेश में कोई भी होने वाली परीक्षा, उसके अंदर कुछ बड़े और महत्वपूर्ण बदलाव आप सभी के सामने किए गए हैं। इन बदलाव के आधार पर आप सभी के सामने आगामी सभी परीक्षाओं को किया जा रहा है। जिन अभ्यर्थियों को नहीं पता मैं उनको बता दूं कि शिक्षा सेवा चयन आयोग के माध्यम से भी अपनी परीक्षाओं के अंदर कई बड़े बदलाव किए गए हैं और इस परीक्षा को कहीं ना कहीं भर्ती के अंदर पारदर्शिता लाने के आधार पर किया जा रहा है, ऐसा उनका कहना है। पारदर्शिता आएगी नहीं आएगी ये तो भविष्य में तय होगा, लेकिन इसी बीच एक बड़ी अपडेट आप सभी के सामने निकल कर आ गई है और ये अपडेट है आप सभी के लिए एग्जाम को लेकर। साथ ही साथ एग्जाम डेट पर ही मैं आपको जानकारी दूंगा, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं। 75 जिलों में नहीं केवल 41 जिलों में होगी परीक्षा। जी हाँ दोस्तों, 75 जिलों में न करके सिर्फ 41 जिलों में परीक्षा को लेकर यहाँ पे बात की जा रही है। और इसकी सबसे बड़ी वजह क्या है वो है आप सभी के सामने कि इससे पहले जितनी भी परीक्षाएं आप सभी के लिए होती थी उसमें यहाँ पे किसी भी निजी विद्यालय को परीक्षा केंद्र बना लिया जाता था। अब जब निजी विद्यालय को परीक्षा केंद्र बनाया जाता था तो वहाँ पे पढ़ाने वाले टीचर्स को ही आप जानते हैं कि उनकी वहाँ ड्यूटी लगा दी जाती थी। दिक्कत की बात ये आ रही थी कि जब उनकी ड्यूटी लगाई जाती थी तो उनकी सैलरी बमुश्किल 10 से पंद्रह हज़ार मैक्सिमम होती थी। अब 10 से पंद्रह हज़ार पाने वाले टीचर को अगर 50 से 60 हज़ार रुपये का लालच दे दिया जाए तो पेपर लीक होने के कहीं ना कहीं संभावनाएं काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती थी, ऐसा दावा किया जाता है। मैं किसी पर आरोप नहीं लगा रहा। मुद्दे की बात यह है कि प्राइवेट स्कूलों के अंदर या निजी विद्यालयों के अंदर जब भी परीक्षा केंद्र बनाए जाते हैं तो वहाँ पे परीक्षा केंद्रों से पेपर लीक होने की समस्या काफ़ी ज़्यादा है और ये सरकारी विद्यालयों के अंदर भी रहती है। लेकिन सरकार का मानना है कि जो सरकारी विद्यालय है उसके अंदर पेपर लीक होने की समस्याएं कम है, अगर होती भी है तो उस पर वो जांच अच्छे तरीके से कर पाते हैं बजाय प्राथमिक प्राइवेट विद्यालयों की। अब इसी को लेकर एक बड़ा बदलाव आप सभी के लिए किया गया है, चाहे वो अगर बात की जाए टीजीटी पीजीटी की परीक्षा हो या किसी भी परीक्षा के अंदर, सभी परीक्षाओं में सरकार के माध्यम से निर्देश दिए गए हैं और उसके मुताबिक अब ये परीक्षा टोटल 75 जिलों पर नहीं हो पाएंगी। मैंने आपको ये जानकारी बहुत पहले ही दी थी, अगर आपने मेरे रेगुलर वीडियोस देखे होंगे तो मैंने आप सभी को पहले ही बता दिया था कि 75 जिलों के अंदर परीक्षा केंद्र नहीं बनाए जाएंगे। उसकी वजह होगी पेपर की सिक्योरिटी, क्योंकि पेपर की सिक्योरिटी को ध्यान में रखते हुए ऐसे ही किसी भी परीक्षा केंद्र को परीक्षा कराने का जिम्मेदारी नहीं दी जाएगी, क्योंकि इस समय पर पेपर लीक एक बड़ा मुद्दा है।
आर ओ ए आर ओ और पुलिस भर्ती का पेपर लीक हो जाने के बाद सरकार को बड़ा झटका लगा है। इसलिए वर्तमान में किसी परीक्षा का पेपर में पेपर लीक होना किसी आग में घी डालने से कम नहीं होगा। इसी को लेकर अलग-अलग समाचार पत्रों के माध्यम से एक बड़ी जानकारी जारी कर दी गई है और ये जानकारी आप सभी को देखने के लिए मिलती है कि भर्ती परीक्षाओं में पेपर को पारदर्शी बनाने के लिए केंद्रों की जो सूची है उसको ऑनलाइन किया जाएगा। इसके अंदर इतनी जानकारी है जो कि आप सभी की परीक्षा के लिए बेहद महत्वपूर्ण है और आने वाले परीक्षा केंद्रों के लिए भी। लिखा हुआ है कि प्रदेश सरकार भर्ती परीक्षाओं को पारदर्शी बनाने में और गड़बड़ी रोकने के लिए सूची ऑनलाइन करने जा रही है। जी हाँ दोस्तों, परीक्षा केंद्रों की सूची को ही ऑनलाइन कर दिया जाएगा, जिससे कि सिर्फ उन्हीं परीक्षा केंद्रों पर आपकी परीक्षा आयोजित की जाए। अब इसमें सभी भर्तियां शामिल हैं। प्रदेश के सरकारी या सहायता प्राप्त कॉलेज, जिसको आप, आप जानते हैं सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालय, जो आपके टीजीटी पीजीटी के नाम से जाने जाते हैं, उनकी बात की जा रही है। या तो विश्वविद्यालय हो या इंजीनियरिंग कॉलेज हो या पॉलिटेक्निक संस्थान हो या कोई भी परीक्षा केंद्रों को ही परीक्षा केंद्र बनाया जाएगा। और प्रदेश सरकार इसकी सूची तैयार करते हुए मानव संपदा पोर्टल पर ऑनलाइन किया जाएगा। इसके बाद आवश्यकता के आधार पर आयोग और बोर्ड इसका इस्तेमाल कर सकेंगे। आगे लिखा हुआ है कि मुख्य सचिव मनोज कुमार की देखरेख के अंदर परीक्षा केंद्रों की सूची बनाई जा रही है। दरअसल उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की पीसीएस भर्ती के लिए परीक्षा करानी है। आयोग ने प्रदेश के 41 जिलों में केंद्र बनाया है। इसके चलते परीक्षा दो दिन में कराने का आदेश अभ्यर्थियों में खूब हंगामा किया था। आयोग में बाद में दो दिन की परीक्षा कराने का निर्णय वापस लेना पड़ा। शासन स्तर पर मंथन के बाद चिंता व्यक्त की गई तो प्रदेश में 75 जिले होने के बावजूद, ध्यान से सुनिए, यहाँ सिर्फ पीसीएस की बात नहीं की जा रही है, ध्यान से आप इस बात को समझें कि शासन की चिंता ये है कि 75 जिले होने के बावजूद सिर्फ 41 जिले में ही परीक्षा कराने का जो डिसीजन है वो लिया गया। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये है कि सिर्फ गिने चुने परीक्षा केंद्रों को ही परीक्षा केंद्र बनाया जाए, सभी को परीक्षा केंद्र न बनाया जाए। लिखा हुआ है कि जो 75 जिलों में से सिर्फ 41 जिले के ही परीक्षा केंद्र परीक्षा केंद्र बनाने लायक स्कूल और कॉलेज मिले हैं। यानी कि 75 जिलों में जो स्कूल या कॉलेज है वो सभी परीक्षा केंद्र बनाने लायक नहीं है। सिर्फ 41 जिलों के ही परीक्षा केंद्र ऐसे जिनको परीक्षा केंद्र बनाया जा सकता है या वो योग्यता रखते हैं, क्योंकि हर परीक्षा केंद्र योग्यता नहीं रखता परीक्षा केंद्र बनाने की। मुझे पता है कि आपको लगेगा कि इसमें भी कौन सी योग्यता की बात आ गई, बिल्कुल आ गई। देखो, वैसे तो कुछ बेसिक चीज़ें होती हैं, जैसे कि वहाँ पे टॉयलेट होना चाहिए, साफ़ पानी होना चाहिए या फिर पंखे होने चाहिए, हवादार कमरे होने चाहिए। ये बातें पहले हुआ करती थी जब 1990 का समय था। अब बातें जो आप सभी के लिए की जाती हैं वो ये हैं कि वहाँ पर सुख सुविधाएं होनी चाहिए। सबसे महत्वपूर्ण चीज़ वहाँ पर सीसीटीवी कैमराज होने चाहिए, 24 घंटे बिजली की व्यवस्था होनी चाहिए, जाने के लिए कोई रास्ता होना चाहिए। ऐसा नहीं कि मैं कई बार परीक्षा केंद्रों की सूची आती है तो अभ्यर्थी नाव में बैठ बैठ के जा रहे होते हैं, क्योंकि बाढ़ आई होती है, बारिश की वजह से जल भराव की स्थिति हो जाती है, तो ये चीज़ें रोकने के लिए अब सरकार उन्हीं को परीक्षा केंद्र बना रही है जिनमें आपकी परीक्षा करवाई जाए। तो सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए लिखा हुआ है कि ऐसे स्कूल कॉलेज जिन्हें परीक्षा केंद्र बनाया जा सके, प्रदेश सरकार ने तय किया है कि भर्ती परीक्षाओं के लिए साफ सुथरे कॉलेज और विश्वविद्यालय व इंजीनियरिंग कॉलेज के साथ पॉलिटेक्निक संस्थानों की सूची बनाई जाए जिन्हें परीक्षा केंद्र बनाया जा सके। यह सूची ऑनलाइन कर दी जाएगी। इससे परीक्षा कराने वाले बोर्ड और आयोग अपने केंद्र बना सकेंगे। हर बार परीक्षा केंद्र बनाने के लिए उन्हें श्रम की आवश्यकता भी नहीं पड़ेगी, क्योंकि हर बार नई नई समस्याओं का सामना करना पड़ता है। कई बार कोई परीक्षा केंद्र अवेलेबल है, कोई परीक्षा केंद्र अवेलेबल नहीं है। तो ऐसा कर देने से निश्चित तौर पे एक बड़ा बदलाव आपको देखने के लिए मिलेगा और इससे संबंधित जो प्रोसेस है वो शुरू कर दिया गया है। यही प्रोसेस आपको टीजीटी पीजीटी भर्ती के अंदर भी देखने के लिए मिलेगा। यानी कि आप ये बात कंफर्म मान लें कि अगर 75 ज़िले नहीं मिलते परीक्षा केंद्र बनाने के लिए तो कोई बड़ी बात नहीं है। ये परीक्षा 40 से 45 परीक्षा परीक्षा केंद्रों पर भी आयोजित की जा सकती है, जैसा कि सरकार के दिशा निर्देश हैं। अब टीजीटी पीजीटी परीक्षा तो एक से ज़्यादा दिनों में होगी, ये तो पहले से ही कंफर्म है। कम से कम 4 से 5 दिन का समय तो लगेगा टीजीटी पीजीटी में। हाँ, वो बात अलग है कि असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती की परीक्षा 1-2 दिन में हो जाएगी। बाकी रही बात परीक्षा को लेकर, तो आयोग का तो तैयारी चल रही है। जल्दी जैसी परीक्षा केंद्रों की सूची आती है, आयोग इसको, सरकार इसको ऑनलाइन कर देगी और उसका इस्तेमाल करते हुए टीजीटी पीजीटी परीक्षा को भी आयोजित करा लिया जाएगा। अगर उसमें समय लगता भी है तो भी आयोग ने पहले से ही तैयारी कर ली है परीक्षा केंद्र बनाने की, और वो उन्हीं परीक्षा केंद्रों को परीक्षा केंद्र बना रहे हैं जो बनाने के लायक हैं, सभी को नहीं। ये बात मैंने आपको पहले ही बता दी थी। फिलहाल परीक्षा को लेकर शिक्षा सेवा चयन आयोग अपनी तैयारी पूरी कर रहा है। जल्दी जैसी परीक्षा केंद्रों की सूची मिलती है, इसको लेकर आप सभी के सामने इसी महीने के अंत में आते आते अनाउंसमेंट भी कर दी जाएगी। बाकी अगर समय लगा तो फिर दिसंबर के फर्स्ट वीक में की जाएगी। Thank you for watching this video.